Hello and welcome everyone. आप सभी को दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएँ गाइज़। और इस वीडियो सेशन में हम लोग आगे बढ़ते हैं। लास्ट वीडियो सेशन में हम लोगों ने नेशनल अवार्ड्स को कंप्लीट कर लिया था, राइट। तो अब हम यहाँ से इंटरनेशनल अवार्ड को पढ़ेंगे, ओके। और गाइज़ जो पी सी एस मंत्रा वाली जो मैगजीन है उसका पीडीएफ मैंने और सेट नंबर एट का मैंने टेलीग्राम पे सेंड कर दिया है और सेट सेवन की भी पीडीएफ मैंने बना ली है और मैं अभी उसको सेंड कर दूँगी इस वीडियो के जस्ट बाद, ठीक है। तो आप उसको भी ले लीजिएगा। और उसका वीडियो मैं अब नहीं बनाने वाली गाइस, ठीक है, कोई टेंशन लेने से क्या फ़ायदा, ठीक है। सो तो अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार के बारे में हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले है रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2021। तो या गाइज इस बार ये हमारे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, क्यों? क्योंकि इसमें किसी भी इंडियन का नाम नहीं है, राइट। किसी भी इंडियन को ये नहीं मिला है तो हमारे लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको छोड़ दीजिए। फुकुओका पुरस्कार के बारे में बात करते हैं तो ये पुरस्कार मिला है और ये एक्चुअली तीन कैटेगरीज में दिया जाता है, ग्रैंड पुरस्कार, शैक्षणिक पुरस्कार और कला एवं संस्कृति पुरस्कार। तो इसमें से जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो बस यही है, ग्रैंड पुरस्कार किसको मिला है तो भारत के पत्रकार पी साईनाथ को, ठीक है। पूरा नाम है पालागुम्मी साईनाथ, ओके। पी साईनाथ भी अगर आप याद रखो तो भी चलेगा, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, एक पुरस्कार हमारा कवर हो चुका है, फुकुओका पुरस्कार 2021। देता कौन है तो ये जापान का एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है गाइस, ठीक है। जापान गवर्नमेंट देती है फुकुओका पुरस्कार। और इसमें जो एक कैटेगरी है ग्रैंड पुरस्कार, किसको मिला है वो पी साईनाथ को, ओके। आगे बढ़ते हैं, बाकी तीनों से हमारा कोई बाकी दोनों से हमारा कोई मतलब नहीं क्योंकि हमारे इंडियंस को नहीं मिला है, ठीक है। और अगर पुलित्जर अवार्ड की बात करें तो पुलित्जर के बारे में वैसे आपको स्टैटिक जानकारी होनी चाहिए इसके बारे में कि किस फील्ड में दिया जाता है, तो पत्रकारिता के लिए दिया जाता है। लेकिन इस बार भी यस यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट बन जाता है हमारे लिए। इस बार जो इंटरनेशनल रिपोर्टिंग के लिए मिला है वो किसको मिला है तो मेघा राजगोपालन को, राइट। ये भारतीय मूल की अमेरिकी पत्रकार हैं, ठीक है, इसलिए इनका नाम थोड़ा सा इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे लिए। भारतीय मूल के अमेरिकी पत्रकार मेघा राजगोपालन और एलिसन किलिंग और क्रिस्टो बुस्चिक। तो आई थिंक इनमें से मेघा राजगोपालन जो है वही हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। आगे बढ़ते हैं, आगे है गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2021, ओके। तो इसके नाम से ही जैसा कि स्पष्ट स्पष्ट हो रहा है कि गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार तो पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है, ओके। इसमें भी कोई इंडियन नहीं है गाइज, तो ये भी हमको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई इंडियन नहीं है। और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2021 किसको मिला है? तो अगर आप वो देखोगे ना, जो मॉक टेस्ट जो मैंने अभी आपको प्रोवाइड करवाया है, उसमें भी ये क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, कि जो इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2021 मिला है डेविड डियोप को, वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? एक्चुअली ऐसे करके है वो क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज किसी भी प्रकार से आ सकती है, ठीक है। तो डेविड डियोप को मिला है और कहाँ के हैं ये? तो फ्रांस के प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं। इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ 2021 इनको मिला है और किसके लिए मिला है? तो वन नाइट एट ब्लड कुछ ऐसे ही इनकी कोई कृति है, उसके लिए मिला है। देखते हैं कौन सी है वो। All at night all blood is black, ठीक है। मेरे को याद नहीं आ रहा था एग्जैक्ट कि क्या नाम है उस बुक का। तो क्या नाम है? At night all blood is black, okay, इसके लिए मिला है। आगे बढ़ते हैं अब। तेरहवां एनी अवार्ड। एनी अवार्ड अगर इम्पोर्टेंट बनता है तो किस लिए बनेगा कि ये जो हमारे भारत रत्न अवार्डी हैं professor C N R Rao, इनको कब मिला था पता है ना? सचिन तेंदुलकर को और इनको एक साथ मिला था, आपको याद आ गया होगा। तो सी एन आर राव को मिला है द एनर्जी फ्रंटियर प्राइज, जो कि, किसकी कैटेगरी है? तेरहवें एनी अवार्ड की कैटेगरी है, राइट। बाकी और इसमें से कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। द एनर्जी फ्रंटियर प्राइज किसको मिला है? तो professor C N R Rao को मिला है, जो कि भारत रत्न अवार्डी भी हैं ऑलरेडी। आगे बढ़ते हैं। अब ये डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन, कुतुबुद्दीन ही है ना? हाँ, सही प्रोनाउंस किया है मैंने, मुझे लगा गलत तो नहीं बोल दिया। तो पंद्रहवां शेख जायद बुक अवार्ड है ये। ये किसको मिला है? तो मुंबई में जन्मी भारतीय मूल की प्रसिद्ध शिक्षाविद डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन को, ठीक है। उतना इंपॉर्टेंट मुझे लग नहीं रहा फिर भी, ठीक है। ओके, आप छोड़ भी सकते हो इसको अगर आप चाहो तो। नेक्स्ट, ये तो इंपॉर्टेंट है गाइज, ठीक है। मिस यूनिवर्स 2020 के कौन बनी है इस बार? तो ये उनहत्तरवां संस्करण था। कहाँ पे हुआ है? तो फ्लोरिडा यूएसए में हुआ है। और कौन बनी है मिस यूनिवर्स 2020? तो मैक्सिको की हैं ये ma'am Andrea Meza. Meza and Mexico दोनों एम से स्टार्ट हो रहे हैं, याद रखिएगा, मेजा मैक्सिको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये बुकर बुकर अवार्ड 2020 आ गया। दोनों में डिफरेंस है, वो इंटरनेशनल बुकर अवार्ड था और ये बुकर अवार्ड 2020 है, ठीक है। तो ये किसको मिला है? सग्गी बेन को, सग्गी बेन को मिला है। और इस सग्गी बेन को आ, लिखा किसने है? डगलस स्टुअर्ट ने, ठीक है।
इस बार का बुकर अवार्ड 2020 डगलस स्टुअर्ट को मिला है। किसके लिए मिला है? तो सग्गी बहन के लिए मिला है। आगे बढ़ते हैं। नोबेल अवार्ड तो आप बहुत ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट है। बाकी इन अवार्ड्स को आप एक बार या दो बार पढ़ के छोड़ भी सकते हो, लेकिन अवार्ड नोबेल तो आपको रटने ही होंगे क्योंकि कोई सा भी पूछा जा सकता है, ठीक है? तो अर्थशास्त्र का किसको मिला था? अर्थशास्त्र का नोबेल अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी किसको मिला था? ये मिला था Paul R Milgrom and Robert V Wilson को, ठीक है? किसके लिए मिला था? तो एक्शन थ्योरी के, एक्शन तो नहीं, ऑक्शन बोलते हैं, नीलामी सिद्धांत यानी कि ऑक्शन थ्योरी के लिए मिला था, ठीक है? ऑक्शन थ्योरी में सुधार और नए नीलामी स्वरूप के आविष्कार हेतु इन लोगों को इकोनॉमिक्स का नोबेल मिला था। किसको? पॉल आर मिलग्राम को and Robert B Wilson. Okay, आगे बढ़ते हैं। आगे है कि नोबेल शांति पुरस्कार, तो ये तो सबको पता ही होगा ऑलरेडी, ये तो रट चुका है। W F P world food programme को मिला है। किस लिए मिला है तो इसके नाम से ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है साहित्य का। साहित्य का किस, किसको मिला था? साहित्य के लिए वैसे आपको पता होगा, नहीं वो शांति के लिए हुआ था, हाँ। डोनाल्ड ट्रंप भी नॉमिनेट हुए थे, शांति के अवार्ड के लिए होते, साहित्य के लिए नहीं, सॉरी। तो लुइस ग्लूक को मिला है, ठीक है, ओके। उनकी एक पोइट वॉइस के लिए आई थिंक यहाँ पे क्लियरली मेंशन नहीं है। ओके, सो अमेरिकी कवयित्री हैं लुइस ग्लूक, इनको मिला है साहित्य का नोबेल अवार्ड। उन्हें यह सम्मान उनकी सुस्पष्ट कवित्वपूर्ण वाणी जो खूबसूरती के साथ व्यक्तिगत अस्तित्व को सार्वभौमिक बनाती है के लिए प्रदत्त किया गया। ओके ओके, तो यहाँ पे आ जाते हैं नेक्स्ट। केमिस्ट्री का किसको मिला है? केमिस्ट्री का मिला है इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर ए डाउडना, ठीक है। नाम थोड़े अजीब से होते हैं गाइस, अब विदेशी नाम है तो ऐसे ही होंगे, ठीक है। जीनोम आइडेंटि जीनोम एडिटिंग के लिए मिला है। ओके, आगे बढ़ते हैं। वैसे आपको ये सब पता होगा, मेरे को पता है, आपको ऑलरेडी जानते हो इसके बारे में, लेकिन फिर भी एक बार और आप पढ़ लीजिए ताकि आपके जो मेमोरी है उसमें ये बैठ जाए पूरी तरह, ठीक है। सो बहुत अच्छा, इनको मिला किस लिए था? केमिस्ट्री के लिए। तो क्रिस्पर कैस नाइन नामक एक जेनेटिक सीजर्स को विकसित किया इन लोगों ने, इसलिए मिला था। भौतिकी का किस किस को मिला है? तो तीन लोगों को मिला है, Roger Penrose, Reinhard Genzel and Andrea Ghez, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब ये चिकित्सा का यानी कि medicine, Howard J Alter, Michael Houghton and Charles M Rice. Okay, I think कि आप लोगों ने कोई ट्रिक वगैरह ज़रूर बना रखी होगी क्योंकि ये नाम कुछ ऐसे होते हैं याद इजीली होते नहीं है। तो किसके लिए मिला है? हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के मिला है। सी बी ए में इस कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। सी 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 ही याद रखना है, हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए मिला है। ओके, तो अब आगे बढ़ते हैं। मिस वर्ल्ड, अभी अपने मिस मिस यूनिवर्स पढ़ा था ना ऊपर शायद, क्या पढ़ा था मैं तो भूल गई। नहीं मिस, यस मिस यूनिवर्स ही पढ़ा है भाई, तो मैं सोच रही थी अभी अभी तो पढ़ा था, फिर से आ गया। तो इस बार ही आया मिस वर्ल्ड 2019, ठीक है। तो ये हैं टोनी एन सिंह जो कि जमैका की हैं, ठीक है, जमैका की हैं टोनी एन सिंह। आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अब ये गिवन है अन्य अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, देख लेते हैं इसमें से कौन सा हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। सो ये भारतीय मूल के लोगों को ज़्यादा मिले हुए हैं। अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड, इसको याद रख लीजिए, ओके। अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड किसको मिला है 2021 का? भारतीय अर्थशास्त्री एवं भारत सरकार के पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहकार कौशिक बासु को, ठीक है। कौशिक बासु का नाम आपको याद रखना है। एंड आगे बढ़ते हैं। आगे भी मैं थोड़ा मतलब छोट, अम, क्या बोलते हैं, धीरे धीरे से स्क्रॉल कर रही हूँ। आप लोगों को अगर कुछ लगे इम्पोर्टेंट तो आप लोग उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। मुझे जो लगा वो मैं बता रही हूँ। सामाजिक विज्ञान के लिए प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड 2021 किसको मिला है? तो ये, अ, देता कौन है इस अवार्ड को? तो स्पेन का, स्पेन गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है। अब की बार किसको मिला है? प्रोफेसर अमर्त्य सेन को, और इनके बारे में तो आप लोग जानते ही ऑलरेडी, ठीक है। अमर्त्य सेन को मिला है प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड 2021। किस फील्ड में? सामाजिक विज्ञान के फील्ड में। दिया किसने है? स्पेन ने दिया है, ओके, याद रखना है। अब आगे बढ़ते हैं। एक है विटले अवार्ड, इसको बोला जाता है, अ, पर्यावरण के क्षेत्र का नोबेल, ठीक है। लिखा भी हुआ होगा अगर यहाँ पे, नहीं लिखा हुआ नहीं है, ठीक है, मैं ही बता रही हूँ। विटले अवार्ड जो है, जैसे ट्यूरिंग अवार्ड, अ, कंप्यूटर के क्षेत्र का नोबेल है, और, और, और कौन सा अवार्ड होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ये, अ, एवल अवार्ड जो है वो गणित के क्षेत्र का नोबेल है। इसी प्रकार विटले अवार्ड जो है पर्यावरण के क्षेत्र का नोबेल है, ओके। तो किसको मिला है? नुकलू फॉर्म को। कहाँ के हैं ये? नागालैंड के हैं, नागालैंड के हैं, ओके। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है ये यहाँ पे विश्व खाद्य पुरस्कार 2021, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन द्वारा भारतीय मूल के प्रसिद्ध पोषण विशेषज्ञ एवं अग्रणी जलीय, जलीय खाद्य शोधकर्ता, नाम इस, इनका है डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेड। नाम तो बड़ा लंबा चौड़ा है इनका, सो आपको याद रखना है। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसको मिला है? डॉक्टर शकुंतला हरक सिंह, इतना तो याद रखना ही चाहिए, रखना ही है, ओके। और इसको भी याद रखना है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है गाइस। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी अवार्ड किसको मिला है? किसको मिला है? नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी अवार्ड 2021 रुमाना सिन्हा सिन्हा सहगल, रुमाना सिन्हा सहगल को मिला है। याद रखना ही है ये तो, ठीक है। और ये भी याद रखना है नेक्स्ट वाला प्रिट्जकर, सॉरी अगर मैंने इसको गलत प्रोनाउंस किया है तो, लेकिन प्रिट्जकर कहीं पर कहीं पर मैंने पढ़ा, आई मीन देखा था लिखा हुआ। सो ये आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है और ये किसको मिला है तो Annie Lacatton and Jean Philippe Vassal को, ठीक है। दोनों के नाम आपको याद रखने हैं, Annie Lacaton and Jean Philippe Vassal. किसी कोई भी ट्रिक लगाइए लेकिन इसको याद रखिए, आ सकता है। ओके, एनी लैकेटॉन और जीन फिलिप। आईसीएआर को मिला है गाइस यहाँ पे ये एक award king Bhumibol world soil day, soil soil मतलब मिट्टी के लिए लिखा हुआ है क्या ये? आई थिंक एक्चुअली मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा। तो यस, अब ये मैंने पढ़ लिया है king Bhumibol world soil day 2020 award ही यहाँ पे लिखा हुआ है ये। और ये किसको मिला इस बार? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, जिसको हम इंग्लिश में और इन शॉर्ट बोलते हैं आई सी ए आर। ओके, और ये अवार्ड दिया किसने है? तो एफ ए ओ ने दिया है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने, राइट। एफ ए ओ का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? रोम, इटली में है। ओके, आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। स्टॉकहोम, इसको छोड़ ही दीजिए। अच्छा, ये कौन सा अवार्ड है जो पीएम मोदी जी को दिया गया है? देखते हैं इसको, ठीक है। The Legion of Merit 2020 America के सर्वोच्च सैन्य पदकों में से एक है ये, और तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा मोदी जी को दिया गया था। Okay, the Legion of Merit 2020 याद रखना है किसको मिला है? मोदी जी को मिला है। किसने दिया था? अमेरिका, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट थे at that at present, I mean उस टाइम पे, तत्कालीन लिखा हुआ है यहाँ पे। तो I am sorry, Trump साहब ने इनको दिया, ठीक है, मोदी जी को। आगे बढ़ते हैं। गोल्डन, ये सेल को मिला है अवार्ड गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार। तो सेल के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए, सेल एक महारत्ना कंपनी है, ठीक है, steel authority of India limited. और इसको क्या आ गया, इसको मिला है गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार 2020। ओके, आगे बढ़ते हैं। वैश्विक शिक्षक पुरस्कार, ये भी एक इम्पोर्टेंट अवार्ड है, इसको भी आपको याद रखना ही रखना है। वैश्विक शिक्षक पुरस्कार किसको मिला है? रंजीत सिंह दिशाले को मिला है। ओके, देता कौन है? तो वार्की फाउंडेशन द्वारा।
वर्की फाउंडेशन द्वारा भारत के महाराष्ट्र के सोलापुर के जिला परिषद प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक रंजीत सिंह दिशाले, कहीं दिशाले लिखा हुआ है तो कोई बात नहीं, हम समझ तो सकते हैं, ठीक है। तो इनका नाम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, याद रखना है। अब इधर कुछ नाम दिए हुए हैं, कोई अवार्ड वगैरह, इनको देख लेते हैं। आ, ये आपको याद रखना है, मानवता के लिए पहला गुलबेंकियन अवार्ड 2020 ये किसको मिला है? तो ये ग्रेटा थनबर्ग को मिला था, ठीक है। कहाँ पे है उनका नाम, मेरे को याद दिख नहीं रहा। यस, ये रहा। स्वीडन की प्रसिद्ध जलवायु परिवर्तन कार्यकर्त्री ग्रेटा थनबर्ग को ये पुरस्कार मिला है। और क्या दिया जाता है इसमें? एक मिलियन यूरो दिया जाता है। ओके, मानवता के लिए पहला गुलबेंकियन अवार्ड 2020 किसको मिला है? तो ग्रेटा थनबर्ग को मिला है। इनके बारे में तो सब जानते ही हैं और ये तो वैसे भी बहुत चर्चा में थी आजकल। टॉयलर अवार्ड किसको मिला है? टायलर अवार्ड 2020 प्रसिद्ध पर्यावरण अर्थशास्त्री और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के सद्भावना दूत पवन सुखदेव। ये पेन को बार बार दो तीन बार जब तक टच नहीं करते तब तक नहीं आ रहा पेन, तो पेन भी नाराज चल रहा है क्या मुझसे? पवन सुखदेव को और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के professor doctor Gretchen C Daly. यार इतना इम्पोर्टेंट लग नहीं रहा, नाम से तो लग रहा था टायलर अवार्ड 2020। अच्छा इतना याद रखिए कौन से फील्ड में दिया जाता है, तो यूएनईपी दे रहा है तो किस फील्ड में देगा? इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट के फील्ड में ही तो देगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। पवन सुखदेव और ग्रेचेन सी डेली नाम याद रखना, कोई बात नहीं, अगर आ जाएगा पेपर में तो आप टिक कर सकते हो इजीली। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और ये इंटरनेशनल एंड नेशनल खेल पुरस्कार यहाँ पे गिवन है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार, ठीक है। तो राजीव गांधी का सबसे पहले थिंग तो यही है कि आपको पता होना चाहिए राजीव गांधी का नाम अब चेंज हो गया है, क्या हो गया है अब? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ठीक है। तो पहले एक चीज़ और मैं बता देती हूँ, इसमें शायद मेंशन नहीं है, सबसे पहला किसको मिला था? कौन है हमारे यहाँ के सबसे पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर? उनका नाम मेरे माइंड से स्लिप हो गया। Yes, Viswanathan Anand. Okay okay okay. तो ये अवार्ड स्टार्ट किया गया था राजीव गांधी अवार्ड 1991 एंड 2 में, एंड उस टाइम पे ये दिया किसको गया था? तो राज आ, फिर से नाम स्लिप हो गया माइंड से। यस, विश्वनाथन आनंद को दिया गया था और तब से ये लगातार दिया जा रहा है, ठीक है। और इस बार किसको दिया गया? पांच लोगों को दिया गया। कौन कौन है वो पांच लोग देखते हैं। ये हैं रोहित शर्मा, इनके बारे में तो आप लोग ऑलरेडी जानते हो, क्रिकेट से बिलोंग करते हैं, आई मीन क्रिकेट खेलते हैं, बिलोंग कर, करना नहीं बोलेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट है मरियप्पन थंगावेलु, और ये है पैरा एथलेटिक्स, ठीक है। और पैरा एथलेटिक्स तो हैं, लेकिन एथलेटिक्स में अभी कौन सा गेम खेलते हैं ये आपको पता होना ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि जो लास्ट ईयर का एग्ज़ाम हुआ था ट्वेंटी ट्वेंटी वाला, तो उसमें पूछा गया था कि जो दीपा मलिक हैं उनको भी मिला था उस टाइम, ठीक है। तो उसमें पूछा गया था कि दीपा मलिक कौन से गेम को खेलती हैं। बस मेरे को उस टाइम पे बस इतना ही पता था कि वो तो एथलीट एथलेटिक्स में हैं, तो और उसके बाद वहाँ पे तो डायरेक्ट गेम्स के नाम आए थे, तो मैं तो खेल गई वहाँ पे, मैंने गलत भी गलत हो गया था, मतलब वहाँ पे मेरा कुल मिला के बात ये है, ओके। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए एग्जैक्ट उस गेम का नाम, ठीक है। तो मरियप्पन थंगा बेलू क्या खेलते हैं? ऊंची कूद, ओके ओके, आगे बढ़ते हैं। ओके सो यहाँ पे अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे है मनिका बत्रा। तो मनिका बत्रा के बारे में भी आप लोगों ने सुन ही रखा होगा। ये पेन नहीं आ रहा, बार बार तीन चार बार टैप करना पड़ रहा है तब उठ के आ रहा है यार, मतलब ये गुस्सा हो गया मेरे से। मनिका बत्रा, तो मनिका बत्रा टेबल टेनिस की प्लेयर हैं। एंड विनेश फोगाट के बारे में तो आपने सुनी रखा होगा, रेसलिंग है, रेसलिंग में है। और रानी रामपाल, तो इनको तो सब जानते हैं आजकल, अब तो मतलब अब तो सब जानते हैं, पहले कोई जानता या था या नहीं जानता था, लेकिन अब सभी जानते हैं, ठीक है। सो इन पांच लोगों का नाम आपको याद रखना है। अगर इन कुछ आएगा खेल अवार्ड में से तो या तो आएगा अभी जो ओलंपिक्स हुए हैं उनमें से आएगा, ओके, या फिर ये वाले अवार्ड्स में से आएगा, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है आपको याद रखना। बाकी आप छोड़ दीजिए, अब इतने सारे द्रोणाचार्य अवार्ड्स मिले उनको हम कैसे याद रखेंगे यार। और ये अर्जुन अवार्ड्स के बारे में बात करते हैं हम, तो अर्जुन अवार्ड तो बहुत सारे लोगों को दिया गया है, देखो इतने सारे कैसे याद रखेंगे। और सारे प्लेयर्स ही हैं क्योंकि प्लेयर को ही दिया जाता है अर्जुन अवार्ड तो। बस वैसे इन सारे प्लेयर्स के नाम आपने सुन रखे होंगे, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि राजीव गांधी किसको मिला है, पांच नाम तो आपको याद हैं, तो बाकी के किस, बाकी के लोग, बाकी के प्लेयर्स को अर्जुन अवार्ड मिला होगा, अगर इन लोगों के नाम आ भी जाएं तो, ठीक है। वैसे आपने सुन रखे होंगे ये बहुत सारे नाम, जैसे अतानु दास हैं, दूती चंद हैं, एस साईनाज हैं, चंद्रशेखर शेट्टी तो मैंने तो नहीं सुना है, आपने I think सुन रखा होगा। मनीष कौशिक भी नहीं, लवलीना बोरगोहेन तो सुन लिया, अभी सुन लिया था। बॉक्सिंग में इन्होंने ब्रॉन्ज जीता है ओलंपिक में, ओके। और ईशांत शर्मा को सभी जानते हैं, दीप्ति शर्मा को नहीं जानते हैं। अदिति अशोक अभी गोल्फ में ये चौथे नंबर पे फिनिश किया था इन्होंने अपना ओलंपिक में, ठीक है, इनको भी सभी जानते हैं। और ठीक है, यहाँ बहुत सारे नाम है गाइज, तो आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा, ओके।
बाकी यहाँ अब आई डोंट थिंक कि अब कुछ इम्पोर्टेंट बचा है, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट था वो हम कर चुके ऑलरेडी। ओके, जो इम्पोर्टेंट था ना गाइस, जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। इसको और एक बार याद देख लीजिएगा कि जो लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स 2020 है, क्योंकि पता है लॉरियस वर्ल्ड, वर्ल्ड स्पोर्ट्स 2020 इस अवार्ड से रिलेटेड एक क्वेश्चन यूपीएससी में भी आया था। अगर आपने यूपीएससी का एग्जाम दिया है तो आपको 100% पता होगा ये, ठीक है। सो अब स्पोर्ट्समैन ऑफ द ईयर किसको मिला है लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स 2020 अवार्ड्स में? तो राफेल नडाल जो कि टेनिस प्लेयर हैं, और इस बार तो इन्होंने एक भी ग्रैंड स्लैम नहीं जीता है राफेल नडाल ने। क्यों? क्योंकि जो पहला पहला, दूसरा एंड तीसरा, तीनों के तीनों किसने जीते हैं? नोवाक जोकोविच ने जीते हैं, यानी कि ऑस्ट्रेलियाई open, French open and Wimbledon, ये तीनों ग्रैंड स्लैम जीते हैं किसने? नोवाक जोकोविच ने जीता है, जीते हैं। और जो चौथा होता है यानी कि यूएस ओपन, वो किसने जीता है? वो डेनियल मेदवेदेव, कुछ ऐसा ही नाम है उनका, डेनियल नाम है आगे से, तो उन्होंने जीता है, ठीक है। किसको हरा के जीता है? तो वो भी नोवाक जोकोविच को ही हरा के जीता है, ओके। तो इस बार ये राफेल नडाल साहब एक भी ग्रैंड स्लैम नहीं जीत पाए हैं। और आपको आपको ना एक तो मैन सिंगल्स पता होना चाहिए एंड एक वुमेन सिंगल्स पता होना चाहिए किस किस ने जीता है, उसी में से आ जाएगा अगर कोई भी अवार्ड आना है टेनिस से, आई मीन टेनिस में कुछ भी न्यूज, कुछ भी कोई भी क्वेश्चन अगर आना है एग्जाम में तो उसी में से आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड की, तो राफेल नडाल ने जीता है ये इस बार, और sports women of the year Naomi Osaka ने जीता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाकी कुछ भी इम्पोर्टेंट नहीं है, आप छोड़ सकते हो इजीली। अब फिल्म पुरस्कार आ जाते हैं, मतलब अवार्ड्स भी कितने होते हैं, कहाँ तक कोई याद करेगा यार। तो अगर फिल्म्स की बात कर लें तो, तो ऑस्कर हमारे लिए इम्पोर्टेंट बन जाता है। सबसे पहले तो ये कि कौन से नंबर का ऑस्कर है, तो नाइन्टी थर्ड है, ठीक है, नाइन्टी थर्ड ऑस्कर है कि कौन सी फिल्म को मिला था, तो नोमैडलैंड को मिला था। और इसके जो डायरेक्टर हैं महिला थी एक्चुअली ये क्लो झाओ, ठीक है। तो नोमैडलैंड की ही डायरेक्टर क्लो झाओ को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। एंथनी हॉपकिंस हैं, इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था द फादर के लिए। एंड जो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है फ्रांसिस मैकडोरमोंड को मिला है नोमैडलैंड के लिए, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ भी याद नहीं रखना, ज़्यादा याद करोगे तो पीछे का भी भूल जाओगे। अब ये आ जाते हैं, एक तो ये गाइस कंफ्यूज करते हैं, फिल्म फेयर हैं या राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड है, मुझे तो सच्ची बता रही हूँ, मुझे तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं ये अवार्ड, लेकिन अगर ना भी पढ़ो तो भी गलत ही है, ठीक है। तो अब मैं आपको एक हँसी वाली बात बता दूँगी, अगर आई मीन मुझे खुद हँसी आएगी अगर मैं आपको बताऊँगी तो कि फ़िल्म फेयर जो अवार्ड है, मैंने कैसे याद रखा रखा था अभी, बस मैं अभी जब शाम में पढ़ रही थी तो मैंने सोचा यार ये कैसे याद होगा। फ़िल्म फेयर में और दोनों में मैं कंफ्यूज थी बहुत ज़्यादा तो मैंने सोचा कि अब थप्पड़ मारना तो फेयर नहीं है ना किसी को। किसी को भी थप्पड़ मारना तो फेयर नहीं है <laughs> तो मतलब उचित नहीं है ये तो थप्पड़ मारना। तो उससे मैंने याद रखा कि अब थप्पड़ मुझे याद रहेगा कि फ़िल्म फेयर वाला जो अवार्ड है, वो थप्पड़ को मिला है। अब हम दूसरे की बात कर लेते हैं। दूसरा यहीं पे देखो नीचे दे रखा है। राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार है तो वो मेरे को पता था किसको मिला है। किसको मिला है वो? छिछोरे को मिला है, ठीक है, देखो ये रहा। मतलब मेरे को दो फ़िल्में याद हैं, एक थप्पड़ और एक छिछोरे। लेकिन मैं दोनों में कंफ्यूज हो रही थी कि यार थप्पड़ को फ़िल्म फेयर मिला है या राष्ट्रीय फ़िल्म अवार्ड मिला है। तो फिर मैंने यह चीज़ ध्यान रखी कि हाँ थप्पड़ मारना तो किसी को फेयर नहीं है तो दैट इज़ वाई अब मुझे याद हो गया। मतलब मैं अपनी ट्रिक बता रही हूँ आपको कि अब मुझे याद रहेगा कि थप्पड़ को तो फ़िल्म फेयर मिला है एंड छिछोरे को राष्ट्रीय फ़िल्म मिला है, ठीक है? यस तो अब थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं, ये तो हो गई मज़ाक की बात। सो, हम यहीं पे आते हैं लौट के कि थप्पड़ जो मूवी है उसको मिला है क्या? छियासठवां फ़िल्म फेयर अवार्ड राइट एंड जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता है अभिनेता वगैरह तो मुझे याद थे फ़िल्म याद नहीं रह रही थी। और, और अभिनेत्री हैं तापसी पन्नू ठीक है? बाकी यहाँ से कुछ भी नहीं लेना बस best actor and actress and film. अब ग्रेमी अवार्ड ग्रेमी अवार्ड छोड़ ही दीजिए। बस इतना पता होना चाहिए कि ग्रेमी अवार्ड जो है अच्छा एमी अवार्ड होते हैं टीवी टीवी के फ़ील्ड में दिए जाते हैं। ग्रैमी अवार्ड दिए जाते हैं आ, इसी में क्या बोलते हैं क्या लिखा हुआ है ये सामने अरे यार मतलब म्यूज़िक के फ़ील्ड में दिए जाते हैं राइट। और टोनी अवार्ड होता है एमी अवार्ड होता है। टोनी अवार्ड हाँ टोनी टोनी दिए जाते हैं ये सॉरी मैंने आई थिंक पहले गलत बोल दिया। टोनी अवार्ड जो होते हैं वो टीवी के क्षेत्र में जो छोटा पर्दा होता है ना जैसे सीरियल वगैरह होते हैं उसमें दिए जाते हैं। ग्रैमी अवार्ड म्यूज़िक के क्षेत्र में ये एल्बम वगैरह जो है आप देख रहे हो एल्बम ऑफ़ द ईयर तो ग्रैमी अवार्ड इसमें दिए जाते हैं। और तीसरा अवार्ड कौन सा था फिर से भूल गए हम। एमी टोनी ग्रैमी। एमी किसमें दिए जाते हैं? एमी अवार्ड एक्चुअली मैंने ना अपने नोट्स में लिख रखा है ये कि कौन से फ़ील्ड में दिए जाते हैं एमी, लेकिन अब मेरे माइंड से बिल्कुल स्लिप हो चुका है। अब सड़सठवें फ़िल्म फेयर की बात कर लेते हैं, सॉरी फ़िल्म राष्ट्रीय फ़िल्म की। तो राष्ट्रीय फ़िल्म किसको मिला है? छिछोरे को मिला है, ठीक है। और अभिनेता कौन है? मनोज बाजपेयी है। अभिनेत्री कौन है? तो कंगना रनावत, ठीक है। और फ़िल्म कौन सी है? तो वो तो छिछोरे है ही है, आप लोग पहले ही देख चुके हो कहाँ गया, यस ये रहा। ओके अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आई थिंक कि अब ये आपको भी कंफ्यूजन नहीं होगा इसमें।
अच्छा ये क्वेश्चन आ सकता है गाइस, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। आपकी जो सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य है ना, वो कौन सा है? तो सिक्किम है। सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य कौन सा है? सिक्किम है। आगे बढ़ते हैं, तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड है, छोड़ दीजिए। आप इन अवार्ड्स को छोड़ भी सकते हो गाइस, क्योंकि जो इम्पोर्टेंट था वो ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, तो छोड़ भी सकते हो, ठीक है। अब इतने सारे अवार्ड, एक अब ये कांस अवार्ड आ गई यार, फिर ये क्या मतलब भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, मतलब इतने सारे अवार्ड, मतलब एक्चुअली हमको ना अब बस इतना याद रखिए कि जो अभी इक्यावनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हुआ है, उसमें जो फोकस कंट्री था वो कौन सा था, कहाँ पे हुए हैं? सबसे पहले तो ये कि कहाँ पे हुए हैं, गोवा की कैपिटल पणजी में हुए हैं। एंड इस वर्ष जो फोकस कंट्री था वो कौन सा था? बांग्लादेश था, ठीक है। इसके अलावा आप कुछ भी याद मत रखिए, छोड़ दीजिए, सब छोड़ दीजिए। अब एक चीज़ और यहाँ से याद रखिए, अन्य फिल्म अवार्ड में कि जो fifty one I mean fifty first यानी कि इक्यावनवा दादा साहब फाल्के है, वो किसको मिला है? तो रजनीकांत को मिला है, ये तो आपको पता होगा, ठीक है। और international federation of film archives award 2021, तो ये मिला है अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन को, बच्चन बोल रही थी मैं पहले, अमिताभ बच्चन को मिला है। और इस पुरस्कार को पाने वाले वह प्रथम भारतीय हैं, ठीक है। तो प्रथम है तो इसलिए ये भी इम्पोर्टेंट बन जाता है guys. International federation of film archives award 2021 Amitabh Bachchan, and Amitabh Bachchan is the first awardee of this award. Okay, आगे बढ़ते हैं। आगे ये और भी अवार्ड्स हैं यहाँ पे, इतने सारे अवार्ड कोई क्यों देता है? ओके, अब इसको छोड़ दीजिए आईफा वगैरह को, ठीक है, उतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये। फिल्म फेयर पढ़ लिया हमने और राष्ट्रीय फिल्म पढ़ लिया, वो उतना ही बहुत है। और सो यहाँ पे तीस मिनट का वीडियो भी हो चुका है गाइज, एंड अवार्ड्स भी हमारे फिनिश हो चुके हैं। अब अब नेक्स्ट है योजना एंड परियोजना, ओके। और इन योजना परियोजनाओं को हम लोग कल कंप्लीट करेंगे, ठीक है। योजना परियोजना के बाद यहाँ पे एक और हेडिंग के अंदर कुछ दिया हुआ था जिसमें लिखा हुआ था विविध, तो जो वो जब मैंने पढ़ा तो मुझे लगा यार ये चीज़ें तो यहाँ पे काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आयोग और समिति, ठीक है, ये ये सब हम कंप्लीट करेंगे, बहुत जल्दी करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, अब आपसे मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो सेशन में, ओके। संधि समझौता कहाँ गया वो, विविध नाम से था, उसमें उसको जब मैं पढ़ रही थी तो ऐसा लग रहा था कि इसमें से तो कुछ छोड़ने लायक है ही नहीं, सच्ची बता रही हूँ आप लोगों को। उसमें ऐसा लगा पढ़ने के बाद कि कुछ भी छोड़ने लायक नहीं है इसमें, मैं कुछ नहीं छोड़ूंगी। अलग से ही लग रहा था कि यार ये तो सारा कुछ इम्पोर्टेंट है। अब तो मिलेगा भी नहीं पुस्तकें। यस, ये देखिए गाइज, ये यहाँ पे है विविध, तो ज़्यादा भी नहीं है ये, देखते हैं कितना है। अभी मैं दिखा देती हूँ आपको कि कितना है। अभी सारे की सारी न्यूज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी मेरे को। कई पेजेस हैं इसके, तो मैं तो सोच रही थी कमी है। देखिए यहाँ तक है, ठीक है, तो इसको भी हम बहुत जल्दी कंप्लीट करेंगे। ओके, कल आई होप कि कल कर लेंगे, ठीक है। तो ये करना बहुत ज़रूरी है विविध, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही गाइज, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो सेशन में ही। लाइव तो नहीं हो पाएगा क्योंकि लाइव मेरा नेटवर्क इशू बहुत ज़्यादा होता है, आइडिया का नेटवर्क है। नेक्स्ट जब ये फिनिश हो जाएगा ना ये वाला नेट, तो मैं उसका लूँगी एयरटेल का, ठीक है। तो अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो सेशन में। नमस्कार and again a very happy Dussehra to all of you. Okay, good night.